सभी किसान भाईयों को नमस्कार किसान मित्र यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज का वीडियो हमारा डेडिकेटिड रहेगा अभी फ्रूटिंग सीजन चालू हो चुका यानि फ्लावरिंग ओपन होना चालू हो गया अल्मोस सभी जगा पे चाहे नोर्जोन हो साउथ हो चाही आप गुजरात महराष्टर की तरफ चले जाएए वस्टन रिजियन में सब जगा पे अभी फ्लावरिंग चालू हो चुका और फ्रूटिंग आना अगबग सभी जगा पे स्टार्ट हो चुका है अभी हमें किन न्यूट्रिशन की जुरूरत है ड्रैगन फूट फार्मिंग में हमारे प्लांट को किन न्यूट्रिशन की जुरूरत है और हमारी प्रैक्टिस हमारे फार्म पे किस तरह से चल रही है भी आज ये वीडियो इसी के बारे में रहेगा कम्प्लीटली क्योंकि ह सब्सक्राइब कीघे किसानमित्र योट्ऴ चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि हमारे आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस न करें वीडियो शुरू करने से पर एक छोटी सी अपील है सभी किसान भाई उसे अगर आप हमारे सोशल मीडिया से नहीं जुड़े हुए हैं तो हमारा एक Facebook का पेज हमने ओपन किया है जिसका लिंक वीडियो के description में दिया हुआ है यह आप हमारे टली गराम के गृप के साथ भी join कर सकते हैं और हमारे WhatsApp के गृप भी चालू है आप उन्हें भी कर सकते हैं तो कि हम ज्यादातर लगातार वीडियो न डालते हुए कुछ अगर जूरूरी सूचना रहती है या जूरूरी टिप्स रहती है तो हम गूरूप में या पुर टेलीग्राम के माध्यम से या फेस्बूक पेज के माध्यम से हम छोटी-छोटी किलिप या छोटे-छ सकते हैं कि आपके फ्रूट का साइज इंप्रूव हो आपके जादा से जादा बर्ड साइज इन किसान भाईों के अभी तक फ्लावर नहीं आए उनके फ्लावर कैसे आ सकते हैं और जो किसान भाई अभी फ्लावरिंग ओपनिंग स्टेज में हैं तो उन्हें अभी क्या करेंगे आप देख रहे हैं फ्रूट का साइज भी काफी इंप्रूव होके रखा हुआ है हमारे यह इस तरह से हम चार ड्रम रेडी करते हैं अपने फूटिंग सीजन में नॉर्मली इस बार हमारी प्रैक्टिस थोड़ी ज्यादा ही रही क्योंकि इस बार हम बैक्टीरिया ब पर लास्ट टाइम भी यह चार आपको इस तरह से बोटल आपको दिखाई दे रही होंगी यह गोर्मेंट बेस ही कंपनी है इसको जो गोर्मेंट की सबसीडरी है सबसे पहला आता है इसमें लिक्विड कंसोर्टिया यह हम यूज करते हैं दूसरा फॉस्फोरस बेस फॉस्फोरस और पटाश जो रहता है वह उसको मॉबलाइज करके रूट सिस्टम तक पहुंचाते हैं जिससे हमारे पोदों की वृद्धी होती है ग्रोथ होती है फ्रूट में कंवर्ट होता है और फ्रूट ओपनिंग यानि फ्लावर ओपनिंग में भी साहिता करता है जन घ्रूट की सबसे ज़्यादा जरुरत रहती है नाइटल जीं की इतनी ज्यादा ज़्युर्त नहीं रहती है, क्योंकि नाइट्रोजन का जो काम रहते है वह इछ बन मजबूत में काम करता है यहां जल्दी से जल्दी ओन नूट्रिसन घ्रप करें कृटर में यहां और सबसे पहले यूज कर सकते हैं phosphorus based bacteria phosphorus based bacteria क्या काम करता है ये fruiting season में specially fruiting season में ये नए birds को बाहर निकालता है flower opening में सहता करता है leaf में stress पैदा करता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा और जल्दी से जल्दी इसके अंदर से birds निकले और हमारे flower बने दूसरा इसका काम रहता है यह root stock को यानि जड़ों को मजबूती देता है ताकि जड़े ज़ादा से ज़ादा nutrition जमीन से सोक सके तो इस तरह से इसका यह काम रहता है तीसरा हमारा जो product रहेगा वो रहेगा potash mobilizing bacteria इसका काम रहता है, potash का क्या काम रहता है जो manádvan component npk में Potash चाम रहता है ये रि성을 के भराशां में सहाइथा करता है यानि फल को भीड़े धीर ए उसको बड़ा करता चला जाता फल में शाइनिंग लेके आता है, फल पे एक तरह से चमक लेके आता है, तो इसका काम पटाश बैक्टीरिया का बाद में रहता है, क्योंकि सबसे पहले हमको फासफोरस बेस बैक्टीरिया रहेगा, सबसे पहले हमारे फ्लावरिंग ओपनिंग होगे, मैक्सिमम से मैक्सिमम, अगर आपको flowering opening नहीं हो रहे हैं पहले जितनी बार भी आप watering करते हैं यानि जितनी बार भी पानी लगाते हैं अपने फिल्ड में तो उतनी बार आप phosphorus based bacteria यूज कीजिए कम से कम दो बार जब भी पानी देते हैं फर्स दो पानी में आप phosphorus based bacteria दीजिए उसके बाद potassium based bacteria जब दीजिए तीसरे component रहता है जिंक जिंक को भी आप यूज कर सकते हैं यह एक तरह से फल को गिरने से भी रोकता है फल में जो गिरावट होती है कभी बार उसको भी रोकता है और इसके root system को भी develop करने में काफी मदद करता है जिंक को सिरफ हम एक ही बार यूज करते हैं पूरे लेकिन यूज करके जुरूर देख सकते हैं कोई जुरूरी नेसेसरी नहीं है अगर आपके फिल्ड में जिंक की मातरा पूरी है अगर आपने मिट्टी की जाच करवाई है और उसमें जिंक की मातरा पूरी है तो कोई जुरूरत नहीं है इसको आप इसको अवाइड भी कर स तो आप न्यू लिफ का ये फर्टी लाजर यूज़ कर सकते हैं इसे हम पैरलर यूज़ कर रहे हैं हम मॉबलाइजिंग बैक्टिरिया भी यूज़ कर रहे हैं और साथ में ये भी यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमारे लग बग दो सीजन में हमने इसको यूज किया रिजल्ट बहुत बहतर आये थे हमको तो इसके लिए हमने इसके दस बॉक्स बंगवाएं जैसे कि आपने देखा भी होगा और कुछ दिन पहले भी हमने इसको यूज किया हम इसको हर तीन महिने में यूज कर रहे लेकिन हमारा रिकमेंडेशन यह है कि अगर जो नए किसान है जो पहली बार फ्रूटिंग ले रहे हैं तो उसे फ्रूटिंग सीजन में यूज करें अगर आपके या पैसे की किलत नहीं है या फिर आप एक्सपेरिमेंट के तोर पे भी करना चाते हैं कि हमको वेजिटेटि लेकिन हमारा हाइली रिकमेंडेशन यह है कि आप फ्रूटिंग सीजन में इसे एक बार जुरूर यूज करें क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत बैतर रहता है और वो सभी माइक्रो नूटिंट इसके अंदर में हैं जो पोधे को फ्रूटिंग सीजन की में जुरूरत रहते क्योंकि एक भी माइक्रो नूटिंट कम ज़्यादा होता है तो उसे हमारे फ्रूटिंग सीजन पर फेक्ट आता है और अगर फ्रूटिंग सीजन पर इल्ड में थोड़ा फरकाता है तो उसमें हमको बहुत ज़्यादा भारी पढ़ जाता है यह मामला तो हमारा रिकमेंडे तो इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने फिल्ड में अभी दो ही चीजों की सबसे ज़्यादा पोधे के जुरूरत है वो है फास्फूरस और पोटाश इन दोनों के बीच में अंतर करके चलिए करीबन 15 दिन का माल लीजिए आपने पहले 15 दिन अगर फास्फूर से फल बन जाएगा और धीरे धीरे भरने लगेगा वह भरने की स्थिती में आजाएगा उस टाइम पर अगर आप पोटास बेस बेक्टिरिया देते हैं तो एकदम इंस्टेंट वह एकदम बूस्ट देता है आपके फूट को और उससे आपका फूट का साइज भी प्रण वह भ्रतपिता है प्राइब प्राइब